Assalamu alaikum 7th class. I am your math teacher Hamna. Today is our lecture number 105 of mathematics. Unit number 7 Financial Arithmetic. Exercise number 7B. Okay class, कल हमने एक्सरसाइज सेवन बी का question number three and four solve किया था। आज क्वेश्चन नंबर फाइव से स्टार्ट करें। क्वेश्चन नंबर फाइव की क्या स्टेटमेंट है? A trader marked his goods at twenty percent above the cost price. If he allows his customer a ten percent discount, find his profit percent. Question में क्या बोल रहे हैं कि एक ट्रेडर है, उसने क्या किया, अपनी गुड्स की जो कॉस्ट प्राइस थी उसे ट्वेंटी परसेंट प्राइस ज़्यादा रखते हुए वो मार्क किया अपनी गुड्स पे। फिर उसने क्या किया, अपने कस्टमर्स को बोला कि मैं आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट दे रहा हूँ। खुद वो क्या कर रहा है, जो उसकी ओरिजिनल कॉस्ट प्राइस है उसे ट्वेंटी परसेंट प्राइस प्राइस जो है वो एक्स्ट्रा मार्क कर रहा है और कस्टमर्स को बोल रहा है कि मैं आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट दे रहा हूँ। तो ऑब्वियसली प्रॉफिट जो है वो ट्रेडर को ही हो रहा है। हमने क्या फाइंड आउट करना कि ट्रेडर को कितने परसेंट प्रॉफिट हो रहा है। सोल्यूशन देखते हैं। ओके, हम सपोज कर लेते हैं कॉस्ट प्राइस है हमारे पास रुपीज़ हंड्रेड। अब उसने ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा मार्क की है अपनी कॉस्ट प्राइस पे। अब ये परसेंटेज में है और परसेंटेज का क्या मतलब होता है, आउट ऑफ हंड्रेड। तो हम यहाँ पर सपोज कर लेते हैं कॉस्ट प्राइस ही हमारे पास हंड्रेड है। अब मार्क प्राइस हम फाइंड आउट किस तरह से करेंगे, उसने जो कॉस्ट प्राइस थी उसमें ट्वेंटी परसेंट ऐड किया था, हम क्या करेंगे हंड्रेड में ट्वेंटी ऐड कर लेंगे तो हमारे पास मार्क प्राइस के आगे वन ट्वेंटी। अब डिस्काउंट फाइंड आउट करते हैं। डिस्काउंट किस तरह से है, ten percent of mark price है ना, अपनी मार्क प्राइस पे टेन परसेंट का प्रॉफिट डिस्काउंट दे रहा है वो, तो ten percent of mark price है। परसेंटेज का सिंबल रिमूव करेंगे, डिनोमिनेटर में hundred multiply by mark price कितनी है वन ट्वेंटी। Then cancellation करेंगे, जीरो जीरो से कैंसिल आउट हो गया, जीरो जीरो से कैंसिल आउट हो गया, one by one equal to one and one into twelve equal to twelve. Discount कितना आ गया रुपीज़ ट्वेल्व का रुपीज़ हंड्रेड पे। ठीक, अब हमारे पास कॉस्ट प्राइस भी, मार्क भी और डिस्काउंट भी हमारी सपोजिशन के अकॉर्डिंगली आ गया। अब हम सेलिंग प्राइस फाइंड आउट करते हैं अपनी सपोजिशन के अकॉर्डिंगली कि उसने कितने का सेल किया होगा। नेट सेलिंग प्राइस किस तरह से आएगी, जो उसकी मार्क प्राइस है उसमें सब सब्ट्रैक्ट करेंगे जितना डिस्काउंट है in rupees. Mark price minus discount, mark price कितनी थी वन ट्वेंटी माइनस डिस्काउंट कितना था रुपीज़ ट्वेल्व। वन ट्वेंटी में से ट्वेल्व को सब्ट्रैक्ट किया वन ज़ीरो एट, तो नेट सेलिंग प्राइस क्या है वन ज़ीरो एट। ठीक, अब हमने प्रॉफिट परसेंट फाइंड आउट करना है। प्रॉफिट परसेंट फाइंड आउट करना है तो उसका क्या फार्मूला होता है, profit over cost price multiplied by hundred percent. ठीक है, तो यहाँ पर कॉस्ट प्राइस तो हमारी सपोजिशन के अकॉर्डिंगली आ गई, लेकिन प्रॉफिट नहीं है, तो फर्स्टली हम प्रॉफिट फाइंड आउट करेंगे। प्रॉफिट का क्या फार्मूला होता है? Selling price minus cost price. Selling price क्या है? 108 और कॉस्ट कितनी है? 100। तो हमारे पास प्रॉफिट क्या आ गया? रुपीज़ एट का। ठीक, अब profit percent, profit 8, cost price 100 multiplied by 100%, 0, ये टू ज़ीरोस यहाँ पर ज़ीरो से कैंसिल आउट हो गए, डिनोमिनेटर में भी 1 रह गया, तो यहाँ पर 1%, eight into one percent equal to eight percent. तो प्रॉफिट कितना हो रहा है उसको खुद 8% का। ठीक है, हमने यहाँ पर एक्चुअली फाइंड आउट क्या करना था? प्रॉफिट परसेंट। उसके लिए कॉस्ट प्राइस हमने सपोज कर ली थी और हमें प्रॉफिट चाहिए था। ठीक है, और प्रॉफिट हमारे पास किस तरह से आता है? सेल्स प्राइस में से कॉस्ट प्राइस फाइंड आउट करने के लिए करके आता है। कॉस्ट प्राइस हमारे पास है लेकिन सेल्स प्राइस नहीं थी, तो हमें पहले उसके लिए सेल्स प्राइस फाइंड आउट करनी थी। और सेलिंग प्राइस के लिए मार्क प्राइस हमारे पास हमने वो फाइंड की, उसके लिए हमने डिस्काउंट फाइंड किया और फिर हमारी सेलिंग प्राइस आई। ठीक है, और ये सारा काम हमने किस लिए किया है? प्रॉफिट फाइंड आउट करने के लिए। ठीक, नाउ क्वेश्चन नंबर 6 है हमारे पास, a shopkeeper declares a 20% discount on his goods and sell it at a profit of 25%। Shopkeeper क्या कर रहा है? अपनी गुड्स पे डिक्लेयर कर रहा है 20% प्रॉफिट। वो बोल रहा है अपने कस्टमर्स को कि मैं आपको 20% का डिस्काउंट दे रहा हूँ, लेकिन खुद उसको प्रॉफिट कितना हो रहा है? 25% का। कस्टमर्स को बोल रहा है कि मैं आपको 20% का डिस्काउंट दे रहा हूँ, लेकिन खुद प्रॉफिट हो रहा है उसको। What is the cost price of the goods, हमने फाइंड आउट करने हैं, तो फिर कॉस्ट प्राइस क्या होगी अगर उसकी मार्क प्राइस क्या है? 2000। सोल्यूशन देखते हैं। ओके, हम सपोज कर लेते हैं हमारी कॉस्ट प्राइस क्या है एक्स, और मार्क प्राइस जो क्वेश्चन में गिव-, में गिवन है वो क्या है? रुपीज़ 2000। और रेट ऑफ डिस्काउंट क्या है? 20%। और रेट ऑफ डिस्काउंट किस तरह से आता है? डिस्काउंट अगर हमने रुपीज़ में फाइंड आउट करना होता है वो किस तरह से आता है? जितनी परसेंटेज में गिवन होता है ऑफ मार्क प्राइस, यहाँ पर 20% गिवन है तो 20% ऑफ मार्क प्राइस होगा। परसेंटेज का सिंबल रिमूव किया, डिनोमिनेटर में 100, ऑफ की जगह मल्टीप्लिकेशन का सिंबल, और मार्क प्राइस कितनी है? 2000। देन जीरोज, जीरो से कैंसिल आउट हो गया, डिनोमिनेटर में 1 रह गया, twenty into twenty four hundred, discount कितना है? रुपीज़ फोर हंड्रेड का इस मार्क प्राइस पे। अब सेल्स प्राइस फिर क्या होगी? सेल्स प्राइस किस तरह से आती है? Mark price minus discount. Mark price कितनी है? 2000 माइनस 400, तो क्या आ गई सेलिंग प्राइस उसकी?
सिक्सटीन हंड्रेड ठीक। अभी ये जो क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन गिवन थी उसके अकॉर्डिंगली हमने मार्क प्राइस जो क्वेश्चन में गिवन थी उसके अकॉर्डिंगली हमने डिस्काउंट और सेल प्राइस फाइंड आउट कर ली। ठीक, हमने कॉस्ट प्राइस फाइंड आउट करनी है। प्रॉफिट किस तरह से आएगा? प्रॉफिट भी तो शॉपकीपर को हो रहा है ना। प्रॉफिट किस तरह से आएगा? Sales price minus cost price, या उसका फार्मूला होता है। सेल्स प्राइस कितनी है? सिक्सटीन हंड्रेड, और कॉस्ट प्राइस कितनी हमने सपोज की है? एक्स। ये उसका प्रॉफिट कितना हो रहा है? सिक्सटीन हंड्रेड माइनस एक्स का। और प्रॉफिट परसेंट किस तरह से हम फाइंड आउट करते हैं? Profit over cost price multiplied by hundred percent. अब प्रॉफिट हमारे पास क्या आया है? सिक्सटीन हंड्रेड माइनस एक्स, वो यहाँ पर पुट करेंगे। कॉस्ट प्राइस कितनी है हमारे पास? X multiplied by hundred percent. Profit percent कितना हो रहा है? Sixteen hundred minus x divided by x multiplied by hundred percent. लेकिन क्वेश्चन में हमें क्या बताया था? प्रॉफिट कितना हो रहा है? ट्वेंटी फाइव परसेंट का। तो ये दोनों प्रॉफिट परसेंट है, it's mean ये दोनों वैल्यूज़ इक्वल हैं। So twenty five percent equal to किसके है? Sixteen hundred minus x divided by x multiplied by hundred percent. अब बोथ साइड्स पे परसेंटेज का सिंबल है तो बोथ साइड से परसेंटेज का सिंबल कैंसल आउट। क्या रह गया हमारे पास? Twenty five. This implies that twenty five equals to sixteen hundred minus x divided by x multiplied by hundred. ठीक, अब हमने यहाँ पर x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। X नीचे डिवाइड हो रहा है, ट्वेंटी फाइव से जाकर मल्टीप्लाई होगा। क्या आ गया हमारे पास? Twenty five multiply by x equal to sixteen hundred minus x multiplied by hundred. ठीक है, twenty five into x twenty five x. अब ये हंड्रेड इस ब्रैकेट के बाहर लिखा हुआ है, it's mean bracket की तमाम टर्म्स के साथ वो मल्टीप्लाई होगा। पहले सिक्सटीन हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं हंड्रेड को, क्या आंसर आ गया हमारे पास? One lakh and sixty thousand. Minus hundred को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, क्या आंसर आ गया हमारे पास? हंड्रेड एक्स। एक्स को एक साइड पे लिख लेते हैं और कांस्टेंट वैल्यू एक साइड पे। हंड्रेड एक्स यहाँ पर सब्ट्रैक्ट हो रहा है, इक्वालिटी की इस साइड पर जाकर ऐड होगा। Twenty five plus hundred x equal to one lakh and sixty thousand. Twenty five में हंड्रेड ऐड किया, one twenty five x equal to this. अब हमने एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी थी, it's mean x के साथ जितनी वैल्यूज़ हैं वो इक्वालिटी की दूसरी साइड पर जाएंगे। वन ट्वेंटी फाइव एक्स के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, इक्वालिटी की इस साइड पर आकर डिवाइड होगा। अब यहाँ पर आप चाहें तो डायरेक्टली डिवाइड कर लें या फिर आप कटिंग कर लें। मैंने यहाँ पर डायरेक्टली डिवाइड किया, यहाँ से आप डिवीजन चेक कर लेंगे। ठीक है, डिवाइड करने के बाद हमारे पास क्या आंसर आ गया? One thousand two hundred and eighty. तो x की वैल्यू आ गई हमारे पास। X हमने क्या सपोज किया था, वो क्या थी? कॉस्ट प्राइस। तो कॉस्ट प्राइस क्या है? One thousand two hundred and eighty, जो ओरिजिनल कॉस्ट प्राइस थी। ठीक है, और उसने मार्क क्या की हुई थी? Two thousand. Okay class, आज हमने क्या किया एक्सरसाइज नंबर सेवन बी का क्वेश्चन नंबर फाइव एंड सिक्स। आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे और डेफिनेशंस को रिवाइज करेंगे। Okay, best of luck.